हाय हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं हूं डॉक्टर परमेश्वर राजपूत। स्वागत है आपका अपने इस ऑनलाइन क्लासेस में जिसका नाम है स्टडी बाबा एजुकेशन। दोस्तों आज के लेक्चर का हमारा टॉपिक है microbes in microbes in production of biogas. Means biogas कैसे बनाते हैं। Biogas का मतलब होता है गोबर गैस, जो हम लेमन टर्म में बोलते हैं गोबर गैस। तो माइक्रोब्स का जो यूज है बच्चों, microbes in production of production of biogas, right. और Biogas को ही हम क्या बोलते हैं? गोबर गैस। ये आपको याद रखना है, gobar gas. Okay, what is mean by biogas? बच्चों Biogas का मतलब होता है is a mixture of gases. क्या होता है इसमें? गैसेस का एक मिक्सचर होता है Biogas, बायोलॉजिकल गैस। लेकिन ये मिक्सचर कौन से गैस का होता है? तो बच्चों इसमें तीन टाइप्स के गैस होते हैं। कौन से? तीन टाइप्स के। एक रहेगा आपका मीथेन, जो सबसे ज्यादा होता है, जिसको बोल सकते हो आप प्रीडोमिनेंट गैस कौन सा होता है Biogas के अंदर सबसे ज्यादा, तो मीथेन होता है बच्चों। कौन सा होता है? मीथेन। इसके बाद आएगा, इसके साथ साथ बनते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड हाइड्रोजन। तो ये तीन गैस का एक मिक्सचर होता है जिसको हम बोलते हैं Biogas. ओके, अब बच्चों जो जो Biogas होता है, ये Biogas बनने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए? बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट है यहां पर गोबर चाहिए। कहां से मिलेगा गोबर? कैटल से मिलेगा। तो आप एक डायग्राम निकाल लेते, गाय का एक डायग्राम निकालते, चलो इससे थोड़ा क्लियर होगा आपको। डायग्राम तो इतनी क्लियर मेरी आती नहीं है कभी, चलो ठीक है। सपोज एक गाय है, ओके, काउ। अब काउ का जो अंदर का जो पेट होता है बच्चों, ये, हम्म, अब इतनी क्लियर तो आपको ये मुझे तो बकरी लग रही है, चलो ठीक है काउ समझ लो। अभी ये है बच्चों, ये काउ का डाइजेस्टिव सिस्टम है। ये क्या है? उसका डाइजेस्टिव सिस्टम है। तो यहां का जो पार्ट होता है बच्चों, ये वाला जो पार्ट, ये वाला जो पार्ट होता है, ये स्टमक का पार्ट होता है। ये आप स्टमक बोल सकते हो इसका, गाय का स्टमक। और इसका जो एक पार्ट होता है बच्चों, उसको बोलते हैं रुमेन। क्या बोलते हैं? रुमेन। और ये रुमेन एक ऐसा पार्ट होता है जहां पर आपका एक फूड का पार्ट रहेगा सेल्यूलोज।
गाय भैंस क्या खाते हैं? घास खाते हैं ज्यादा से ज्यादा, और उसके अंदर क्या रहेगी? सेल्यूलोज मटेरियल होता है। घास के अंदर सबसे ज्यादा फाइब्रस फूड होता है, सेल्यूलोज होता है। अब ये सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने के लिए ये रुमेन के अंदर होते हैं बैक्टीरिया। क्या होते हैं? इसके अंदर रहेंगे बैक्टीरिया। क्या रहेंगे यहां पर? बैक्टीरिया रहेंगे। कौन से बैक्टीरिया रहेंगे बच्चों? यहां पर रहेंगे आपके मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया। ये बैक्टीरिया का के नाम क्या है? मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया। आप बोलोगे सर ये मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया का मतलब क्या है? बहुत ही सिंपल, देखो ये बैक्टीरिया क्या करते हैं? मीथेन बनाते हैं। What is mean by methane? Methane, methano means methane and genic means production. Genic का मतलब होता है प्रोडक्शन करना। तो मीथेन का प्रोडक्शन हो रहा है, इसलिए बैक्टीरिया का नाम है मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया। लेकिन ये बैक्टीरिया को कब बोलेंगे हम मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया? पूरे बैक्टीरिया को मिला के हम बोलेंगे मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया। लेकिन मुझे ऐसे बोलना है, मुझे सिर्फ सिंगल बैक्टीरिया का नाम चाहिए, सिर्फ सिंगल बैक्टीरिया का। तो हम इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे बच्चों हम मिथेनोबैक्टीरियम। सिंगल बैक्टीरिया का नाम क्या रहेगा? मिथेनोबैक्टीरियम। और पूरे बैक्टीरिया को मिला के हम बोलेंगे मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया। मींस ऐसे बैक्टीरिया जो मीथेन बनाते हैं और एक सिंगल बैक्टीरिया का नाम रहेगा मिथेनोबैक्टीरियम। ओके, अब ये जो बैक्टीरिया होता है बच्चों, यहां पर सेल्यूलोज का क्या होता है? डाइजेशन होता है, और गाय के पेट के अंदर भी Biogas बनता है, मीथेन वो सब यहां पर बनता है, क्योंकि यहां पर भी सेल्यूलोज का डाइजेशन हो रहा है। कौन कर रहा है? ये बैक्टीरिया करते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं? Biogas बाहर बनाते हैं। कैसे बनाएंगे? अब ये गाय के अंदर से जो डाइजेस्ट हुआ, डाइजेशन जो सेल्यूलोज का डाइजेशन हुआ उसका ठीक है, गाय को उससे न्यूट्रिशन मिल जाएगा, लेकिन पूरा सेल्यूलोज का डाइजेशन होता है क्या? नहीं। जो भी फूड है, जो भी सेल्यूलोज है, जो अनडाइजेस्टेड है, वो अनडाइजेस्टेड सेल्यूलोज आपका यहां पर गोबर में आ जाएगा। ये गोबर है, गोबर के अंदर, ये गोबर है, गोबर के अंदर अनडाइजेस्टेड क्या है? सेल्यूलोज भी है, और इसके अंदर कुछ आपके बैक्टीरिया भी आ जाएंगे। अब ये बैक्टीरिया है तो इसके साथ ये बैक्टीरिया आएंगे ना, तो यहां पर आपके कुछ बैक्टीरिया भी आ जाएंगे। ओके, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज बच्चों, ये जो बैक्टीरिया है एरोबिक है या अनएरोबिक है? तो ये हो गया आपके अनएरोबिक। ये याद रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अनएरोबिक बैक्टीरिया। ओके, ये अनएरोबिक। तो यहां पर दो मुद्दे आप लिख सकते हो, एक तो बैक्टीरिया इसके अंदर आ जाएंगे, मींस यहां पर पहली चीज तो ये, ये तो बैक्टीरिया लिख देते, चलो मिथेनो बैक्टीरिया आ जाएंगे, मिथेनोबैक्टीरियम इसके अंदर आ गए, राइट। और दूसरा क्या आएगा इसके अंदर? अनडाइजेस्टेड, अनडाइजेस्टेड सेल्यूलोज, अनडाइजेस्टेड सेल्यूलोज। जो सेल्यूलोज का यहाँ पर डाइजेशन नहीं हुआ वो गोबर में आ जाएगा और गोबर में कुछ बैक्टीरिया भी आ जाएँगे। अब हम क्या करेंगे, इस गोबर को, इस गोबर को हम बोलेंगे काउ डंग, काउ डंग, और इसको हम गोबर बोलते हैं। ओके, अब ये गोबर का हमें यूज करना है Biogas प्लांट में। कैसे करते हैं, चलो देखो एक बच्चों, ये सपोज ये है आपका, ये जमीन है, ये जमीन का लेवल है। ओके, यहाँ से बड़ा सामने खड्डा बनाया ऐसे 10 से 15 फीट का, कितना, 10 टू 15 फीट कंक्रीट का होता है ये बड़ा सा कंक्रीट का टैंक बनाते हैं, राइट। अब ये कंक्रीट का जो टैंक है, ये कंक्रीट का टैंक में हम डायरेक्ट गोबर नहीं डालेंगे। हम क्या करेंगे, इसमें डायरेक्ट गोबर नहीं डालेंगे। इसमें क्या करेंगे हम, पहले साइड में एक खड्डा बनाएँगे, यहाँ पर एक खड्डा बनाएँगे, ऐसे ऐसे टैंक बनाएँगे, और इसमें हम डालेंगे आपका काउ डंग, गोबर डालेंगे, गोबर, राइट। और इसके साथ हम इसमें पानी भी डालेंगे, वाटर, यस, इसके साथ हम इसमें वाटर भी डालेंगे। मीन्स दो कंपोनेंट डालेंगे, एक तो गोबर एंड वाटर डालेंगे। चलो ठीक है, इसमें डाल दिए। अब अच्छे से ये गोबर और पानी जब मिक्स होके ऐसे अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो ये इसमें फ्लो हो जाता है, ये टैंक में फ्लो हो जाएगा। कौन से टैंक में, जो मेन टैंक है उसमें फ्लो हो जाएगा। अब ये फ्लो होके देखो यहाँ पर आ जाएगा। ओके, अब इसमें क्या क्या रहेंगे, इसमें रहेंगे आपके बैक्टीरिया भी और इसमें अनडाइजेस्टेड सेल्यूलोज भी रहेंगे। अब यहाँ पर क्या होगा, ये जो बैक्टीरिया है बच्चों, ये बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया क्या करेंगे, जो सेल्यूलोज अनडाइजेस्टेड है ये सेल्यूलोज का डाइजेशन करना शुरू कर देंगे। यहाँ पर जैसे बैक्टीरिया ने डाइजेशन किया था तो गाय को न्यूट्रिशन गैस वो बनती थी, यहाँ पर क्या है, अब यही सेल्यूलोज जो डाइजेशन हुआ नहीं, ये सेल्यूलोज यहाँ पर डाइजेशन होगा ये बैक्टीरिया से। तो अब ये जैसे डाइजेशन हुआ तो अंदर से क्या बनने लगे, गैस बनने लगता है। क्या बनने लगता है, गैस। ओके, तो इसमें तीन टाइप्स के गैस बनते हैं, मैंने बताया आपको, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन। तो methane, carbon dioxide and hydrogen, ये तीन टाइप्स के गैस बनते हैं। ओके, अब ये जो गैस है बच्चों, ये गैस बाहर आएँगे, तो बाहर आने के लिए आपने ऐसे देखा होगा ना, ऐसे कॉमनली ऐसे टैंक रहती है, देखा Biogas का टैंक रहती है, ऐसे ट्यूब होती है, ऐसे सीमेंट का होता है, राइट। अब यहीं पर डायग्राम कैसे दी हुई है NCERT बुक में, कैसे डायग्राम है, ये गैस को निकालने के लिए एक अलग से, अलग से पार्ट होता है। अब ये गैस इसके अंदर से ऐसे बाहर निकल जाएगा। ओके, और इसका यूज क्या करेंगे, ये गैस का यूज करेंगे हम कुकिंग के लिए, कुकिंग एंड लाइटिंग के लिए, ये याद रखना, लाइटनिंग के लिए। ओके, तो ये गैस निकल गया, चलो ठीक है। अब बच्चों जो सेल्यूलोज का डाइजेशन हो चुका है, अब वो सेल्यूलोज का फिर से डाइजेशन तो होगा नहीं, उससे ज्यादा तो होगा नहीं, वहाँ पर तो रुक जाएगा। जो डाइजेशन हो चुका है वो थोड़ा ऊपर ऊपर आ जाएगा, ऐसे ऊपर ऊपर आ जाएगा। ओके, जिसका डाइजेशन हो चुका है, और जिसका नहीं हुआ है वो नीचे है। अब जिसका डाइजेशन हो चुका है वो ऊपर आ जाएगा। अब ये ऊपर आके ये थोड़ा बहुत पतला बन जाएगा, एकदम ऐसे, आ, क्या बोलते हैं, स्लरी टाइप बन जाएगा। तो ये स्लरी दूसरे टैंक में फ्लो हो जाएगी।
ये स्लरी क्या हो जाएगी, दूसरे टैंक में चले जाएगी ऐसे फ्लो होके। तो यहाँ पर एक टैंक रहेगी बच्चों, यहाँ पर एक टैंक रहेगी, इसमें पूरी ये स्लरी आ जाएगी, इसको स्लरी बोलते हैं हम। क्या बोलेंगे इसको? स्लरी, स्लरी, स्लरी। ओके, और ये स्लरी का क्या यूज करते हैं पता है? इसको भी नहीं छोड़ते हम। अब बोलेंगे सर गाय ने दूध दिया, दूध को भी यूज कर लिया, गाय का गोबर भी हम छोड़ते नहीं, गोबर से भी हमने गैस बना ली, ठीक है। गैस बनने के बाद जो स्लरी है, स्लरी को भी नहीं हम छोड़ते, स्लरी से भी हम फर्टिलाइजर यूज कर लेते हैं। स्लरी का क्या बोल के यूज करते हैं? फर्टिलाइजर। खेतों में छिड़कते हैं फर्टिलाइजर, बहुत ही ज्यादा असरदार होता है। तो फर्टिलाइजर मीन्स गाय की एक भी चीज नहीं छोड़ते, सब यूज हो जाता है गाय का ये। तो कि यहां पर समझ में आया? तो गैस बनता है, ये गैस का यूज क्या है? कुकिंग एंड लाइटनिंग एंड यहां पर फर्टिलाइजर। ओके, अब देखो बच्चों यहां पर ये लास्ट पार्ट है अभी, जो Biogas प्लांट का डेवलप हुआ है, जो टेक्नोलॉजी है, Biogas जो प्लांट है इसकी जो टेक्नोलॉजी है, तो इंडिया के अंदर ये टेक्नोलॉजी किसने बनाई? तो बच्चों ये टेक्नोलॉजी बनाई आपकी दो ऑर्गेनाइजेशन ने, एक है आपकी इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट और एक है आपकी Khadi village, Khadi and village industrial commission. तो इसके लॉन्ग फॉर्म आपको आ सकते हैं। तो लॉन्ग फॉर्म क्या है? Industrial, sorry, Indian agricultural, agricultural research, research institute. Okay, और इसका लॉन्ग फॉर्म क्या है? Khadi and village industrial commission. Okay, this is all about biogas plant. Clear है बच्चों? क्लियर है? एक बार रिवाइज करेंगे फास्ट। चलो क्या क्या देखा हमने? Biogas प्लांट, Biogas का प्लांट में, ये Biogas प्लांट में हमने माइक्रोब से Biogas बनाना है। माइक्रोब्स कौन सा है? बैक्टीरिया है। कौन सा बैक्टीरिया है? Anaerobic bacteria. Biogas का मतलब क्या है? Biogas को हम Gobargas बोलते हैं। Biogas का मतलब होता है मिक्सचर ऑफ गैसेस। कौन से gas? Methane, carbon dioxide, hydrogen. Okay, अब ये मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन कब बनता है? जब हम गोबर को ऐसे टैंक में डालते हैं। ओके, तो लेकिन उससे पहले हमने यहां पर देखा कि ये गाय है, गाय के अंदर का जो पेट है, पेट की डाइजेस्टिव सिस्टम का एक पार्ट है स्टमक का रूमेन, यहां पर सेलुलोज का डाइजेशन होता है। ये सेलुलोज का डाइजेशन होकर गाय को न्यूट्रिशन मिल जाता है। लेकिन जिस सेल्यूलोज का डाइजेशन नहीं हुआ वो गोबर में आ जाएगा और उसके साथ साथ बैक्टीरिया भी आ जाएंगे। हम क्या करेंगे, गोबर को एक टैंक में डालेंगे, पानी भी डालते रहेंगे, तो अच्छे से मिक्स होने के बाद ये बड़ा टैंक में चला जाएगा। बड़ा टैंक में जाने के बाद ये बैक्टीरिया क्या करेंगे, जो अनडाइजेस्टेड सेलुलोज है इसको ब्रेक डाउन करके गैस बनाएंगे। यही गैस हम कुकिंग के लिए यूज करेंगे। और जो स्लरी रहेगा, जो जिसका डाइजेशन हो चुका है, पूरा पानी बन जाता है, यही स्लरी को हम यूज करेंगे खेतों में फर्टिलाइजर के तौर पे। ओके, अब ये जो टेक्नोलॉजी बच्चों, Biogas जो बनाने की टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी को डेवलप किया है दो ऑर्गेनाइजेशन ने। एक है आपकी Indian Indian, Indian agriculture research institute and एक है आपकी Khadi and village industrial commission.
ओके, क्लियर है? कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में डालिए। और बच्चों प्लीज अपने चा-, चा-, चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो, क्योंकि जो भी ऐसे लेक्चर रहेंगे आपको, अ, वो लेक्चर की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। ओके, तो कृपया करून लेक्चर आवडल्यास सबस्क्राईब करावे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। टाटा बाबा।